नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जब कोई पहली बार प्यार करता है तो उस एहसास को कभी नहीं भुलाया जा सकता। पहला प्यार क्यों नहीं भुलाया जा सकता, इस पर कुछ पॉइंट्स मैं आपके सामने रख रहा हूं। जब कोई नया नया प्यार करता है तो उसकी ऊर्जा अपने प्रेमी के प्रति इतनी स्ट्रांग होती है कि जिनको भुला पाना संभव नहीं होता। वो प्रेमी का हाथ पकड़ना, वो उसको निहारते रहना, एक पल के लिए देख लेना, साथ साथ घूमना, उसकी पसंद की ड्रेस या कपड़े पहनना, उस प्यार की यादें इतनी मजबूत होती हैं कि जीवन के किसी भी हिस्से में उस प्यार को भुलाया नहीं जा सकता है। आदमी जब पहली बार प्यार करता है तो खाली कैनवस होता है और कैनवस पर एक बार अगर किसी की फोटो अंकित हो जाए तो उसकी परछाई जीवन भर आपका साथ देती है। उसे भुलाए से भुलाया नहीं जा सकता है, क्योंकि वो वक्त की जरूरत थी। आपने किसी से प्यार किया, अच्छा किया बुरा किया ये अलग बात है, प्यार में धोखा खाया ये अलग बात है, लेकिन पहला प्यार आपके खाली कैनवस पर अंकित हो जाता है और आपके दिलो दिमाग पर इतना हावी रहता है कि उसकी यादें आपके लिए मिटाना संभव नहीं होता। उसका सीधा सा मतलब यह है कि आप उन यादों को कभी नहीं भुला पाते जो जीवन में आपको पहली बार मिलती हैं। आपका एहसास पहली बार हुआ है, आपको प्यार का एहसास उस वक्त पहली बार होता है और उस प्यार से आपको जो जो सुख मिले हैं वो आपके लिए अनमोल बन जाते हैं। आपके लिए जिंदगी में वो जितनी वैल्यू रखते हैं उतना दूसरा कोई प्यार नहीं रखता। हाँ, वक्त के साथ साथ ये कम होता चला जाता है, लेकिन भुलाया नहीं जा सकता। उसकी यादें, उसकी एनर्जी, उसका व्यक्तित्व आपके दिमाग पर हमेशा हावी रहता है। ये प्यार की ताकत है जनाब, ये प्यार का संदेश है कि शुरुआत कितनी स्ट्रांग होती है। हर व्यक्ति सच्चा प्यार पाना चाहता है, कोई भी धोखा नहीं चाहता। और जब आप पहली बार किसी से प्यार से जुड़ते हैं तो आप सपने बुनने लगते हैं। आपके सपने इतने मजबूत होते हैं कि बस यही मेरी मंजिल थी। लेकिन वक्त के साथ साथ प्यार सफल होगा या नहीं सफल होगा, सच्चा था या झूठा था, ये चीजें जुड़ती चली जाती हैं। लेकिन फिर भी आप उसके प्रति ज्यादा जागृत रहते हैं। उस एहसास को आपने पहली बार टच किया था जो आपके प्रेमी से आपको मिला था। वो स्त्रीलिंग हो या पुल्लिंग, दोनों के लिए बराबर महत्व रखता है। और उस चीज को, जो चीज जीवन का आधार है यानी प्यार, वो एहसास जब आपको पहली बार होता है तो आपके दिलो दिमाग पर छा जाता है। बस यही कारण है जिसकी वजह से आप अपने पहले प्यार को भुला नहीं पाते हैं। प्यार अगर सच्चा हो तो आदमी मरते दम तक भुला नहीं पाता है। अगर बेवफाई आई है, धोखा आया है, तो उसे भुलाने की कोशिश जरूर करता है, लेकिन फिर भी अंत अंतोगत्वा वो नाकाम रहता है। दोस्तों, ये प्यार का जादू ही है जो आपको उसे मानने के लिए, उसे याद करने के लिए हमेशा तड़पता रहता है। और जीवन में अगर आपको सच्चा प्यार मिल जाए तो उसकी कदर जरूर करना। भुलाना ना भुलाना तो अलग बात है, लेकिन मस्तिष्क पर जो छा जाए वही प्यार है। उम्मीद है मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। अपना बहुत ध्यान रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।